नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, जैसा कि बहुत सारे न्यूज़ पोर्टल्स में आ रहा है और साथ ही ये बात अब मेन स्ट्रीम न्यूज़ में भी आ चुकी है कि पाकिस्तान को 125 मिलियन डॉलर के वर्थ के जो जो F16 है वो दे रहा है अमेरिका। जी हाँ, बड़ी खबर है। बड़ी खबर इसलिए भी है क्योंकि 2018 में ही अमेरिका ने इसे ब्लॉक कर दिया था, जितनी भी डिफेंस डील्स थी, साथ ही मिलिट्री एड, इसके अलावा जितनी भी प्रकार की एड थी वो सब बंद कर दी है। अब खबर ये भी है कि और ज़्यादा भी एड मिल सकती है पाकिस्तान को अमेरिका की वजह से। इसका कई सारे कारण है, जो इसका कनेक्शन है S400 से वो भी आपको बताऊंगा, साथ ही एक और कनेक्शन है वो भी आपको सब बताऊंगा इस डिटेल वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, अपनी वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ ही अगर आपको कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने Instagram का लिंक दिया, डायरेक्ट जाकर आप मैसेज कीजिए, मैं आप वहाँ पर आपको जरूर जवाब दूंगा। तो चलिए दोस्तों, अपनी वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, इमरान खान के दौरे के सिर्फ एक दिन बाद ही जो पेंटागन है उसने ये न्यूज़ दी है कि यूनाइटेड स्टेट के जो डिपार्टमेंट ऑफ आर्मी एक्सपोर्ट है उसने अप्रूव कर दी है 125 मिलियन डॉलर की वर्थ की F16 की जो फ्लीट है। एक बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है, साथ ही भारत के लिए एक झटका भी है, क्योंकि अमेरिका एक तरह से भारत का एक अलाई बढ़ने के लिए एक बहुत जरा भारत और अमेरिका एक अलाई बढ़ने वाले थे, लेकिन भारत की जो डील हुई है S400 की डील, उसने सब कुछ बदल कर रख दिया है। अमेरिका ने बहुत सारा प्रेशर भी बनाया था, साथ ही भारत को लालच भी दिया था अलग अलग तरीके से। लेकिन दोस्तों देखिए, ये ऑब्वियस था कि पाकिस्तान अगर भारत रूस की तरफ झुकता है तो पाकिस्तान फिर से अमेरिका की तरफ झुकेगा, ये बिल्कुल ऑब्वियस सी चीज़ थी। लेकिन इससे भारत को नुकसान बहुत ज़्यादा होने वाला है, सिर्फ इसलिए नहीं कि भारत पाकिस्तान को F16 मिल जाएंगे, उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इतने सारे पाकिस्तान के पास ऑलरेडी है, तो थोड़े और हो जाएंगे तो ज़्यादा फर्क नहीं होने वाला। फ़र्क होगा लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में। देखिए, भारत के रिलेशन ना तो रूस के साथ अच्छे हैं अब जा, ना ही अब अमेरिका के साथ अच्छे रहेंगे, क्योंकि रूस का जो ज़्यादातर बेहतर संबंध है वो है चाइना के खिलाफ, और हमें चाइना को ही काउंटर करना है। चाइना को जो एक नई न्यूज़ आने वाली है, मैं आपको पूरी डिटेल में बता दूंगा कि चाइना को जो S400 की सेकंड स्क्वाड्रन की डिलीवरी है बहुत तेज़ी से देने वाला है रूस। साथ ही रूस के साथ एक बॉम्बर पेट्रोल भी कर रहा है वो। तो रूस पे तो भरोसा करना बिल्कुल, अगर चीन के साथ, चीन के पर्सपेक्टिव में देखें भारत के लिए, तो रूस पे भरोसा करना बेवकूफ़ी ही होगी। दूसरी बात, अमेरिका के भरोसा अब इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि देखिए, अब अमेरिका पाकिस्तान को दे रहा है तो देखिए उन्हें भी दिखाना है अपने देश को, जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है उन्हें भी दिखाना है अपने देश को कि लोग कहेंगे कि S400 जब रूस जो अमेरिका का दुश्मन है वो S400 बेच रहा है पाकि भारत को, और भारत अमेरिका के लिए नहीं छोड़ सकता एक डील, तो फिर अमेरिका ही फिर अपने जो संबंध है पाकिस्तान के साथ वो क्यों बिगाड़ा भारत के लिए। भारत के लिए ही उसने एक जो मिलिट्री एड थी वो सारी बंद कर दी 2018 तक, जितने भी रेमिटेंसेस थे सबको बंद कर दिया गया था, और उसका नतीजा था कि पाकिस्तान बैंक्रप्सी की एकदम आधा बिल्कुल आ चुका था। लेकिन जैसी भारत ने S400 की डील को आगे बढ़ाना शुरू किया, पाकिस्तान को आईएमएफ से एड मिल एड मिल गई छः बिलियन डॉलर की, जिससे उसकी इकोनॉमी ठीक आ गई। दूसरी बात, अब जब मिलिट्री एड मिलनी शुरू हो गई है, 125 मिलियन डॉलर ये बढ़ती चली जाएगी और बिलियंस ऑफ बिलियन डॉलर की एड देता रहा है। और ये इसे आप मजाक मत समझिए, क्योंकि पिछले 20 सालों में 50 बिलियन डॉलर की एड मिल चुकी है पाकिस्तान को, जिस वजह से उसकी इकोनॉमी स्टेबल थी। भारत ने बहुत कोशिशें की लेकिन उसकी इकोनॉमी को इस तरीके से डीस्टेबलाइज नहीं कर पाया। लेकिन जैसे ही अमेरिका ने भारत की मदद करनी शुरू करी थी और 2018 तक हम उनकी कौन जो भारत था उनकी इकोनॉमी को क्रम्बल कर कर चुका था, लगभग डिफॉल्ट कर ही चुके थे। लेकिन ऐन मौके पर भारत ने चौक कर दिया। S400 की डील को हम थोड़ा लेट कर सकते थे, या फिर अगर भारत को थोड़ा कुछ और स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए थी, बाकी अमेरिका के साथ किसी और तरीके से डील कर सकते थे, या फिर एमएमआरसी की डील कर सकते थे, जिससे कि चाइना, माफ़ कीजिएगा, जो रशिया और अमेरिका के बीच बैलेंस बना के रख सकता था भारत। भारत के लिए बहुत ही नाजुक मौका है, क्योंकि यहाँ पर से हम पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट भी कर सकते हैं और पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्टेबल भी करवा सकते हैं। जी हाँ, कुछ ऐसे ही कदम उठाकर तो भारत को बहुत ही सेंसिटिव तरीके से इसे लेना होगा, क्योंकि अभी तो सिर्फ F16 मिले हैं, अगर उनके रिश्ते सुधरते हैं तो कुछ और भी मिल सकता है। इससे भारत को सतर्क रहना होगा। रही बात, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल है। जब तक अमेरिका में कोई स्टेबल गवर्नमेंट नहीं आती जो इसकी एक क्लियर कट पॉलिसी हो। डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी सिर्फ ये दिखाना है अमेरिकन को कि हम अच्छे हैं, अमेरिका ही महान है, इस तरह की चीज़ें करना, उनकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स मायने रखती है उनके लिए, फॉरेन पॉलिसी उनके मायने नहीं रखती। और इस चीज़ को देखना होगा अमेरिकन को भी, क्योंकि अगर वो इस तरह के कदम उठाते हैं तो वे भारत में उनकी छवि भी एक नेगेटिव बनती है, जिससे कि भारत के लोगों के दिमाग में बैठता है कि हम जो अमेरिकन है वो इतने रिलायबल नहीं है जितने रशियन है। हालांकि रशियन का भी अगर आप टोटल डिटेल इतिहास उठा के देखें तो आप समझ जाओगे कि क्या है। ऐसा सपोर्ट पाकिस्तान के प्रस्पेक्ट्स में भारत को बढ़िया सपोर्ट करता है रूस, लेकिन बात अगर चाइना की आ जाती है तो रूस भारत को उस तरीके से सपोर्ट नहीं करता। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जैसे इसके बारे में और डिटेल आती है मैं आपको जरूर बताऊंगा। तो वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको क्वेरी या क्वेश्चन हो तो आप जरूर बताइएगा मुझे Instagram पे, मैंने डिस्क्रिप्शन में पहला लिंक दे दिया है। तो वीडियो देखने के लिए एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much for watching video.